आईए अब चलते हैं हम चोथे अध्याय की तरफ चंचुला की सिव कथा सुनने में रूची और सिव लोग गमन ब्रह्मन बोले नारी तुम सो भागे साली हो जो भगवान संकर की कृपा से तुमने वेराग्यपून सिव पुरान की कथा सुनकर समय से अपनी गलती का एहसास क कर लिया है तुम डरो मत और भगवान सिव की सरण में जाओ उनकी परम कृपा से तुमारे पाप नश्ट हो जाएंगे मैं तुम्हें भगवान सिव की कथा सही वह मार्ग बताऊंगा जिसके द्वारा तुम्हें सुख देने वाली उत्तम गती प्राप्त होगी सिव कथा सुख हो गई है और तुम्हें पश्चाताप हुआ है तथा मन में वेराग्य उत्पन हुआ है पश्चताप ही पाप करने वाले पापियों के लिए सबसे बड़ा प्राश्चित है पश्चताप ही पापों का सोधक है इससे ही पापों की सुद्धी होती है सत्व पुरुसों के अनुसार पापों की सुद्धी के लिए प्रायस्चित पश्चाताप से ही संपन्न होता है जो मनुष्य अपने कुकर्म के लिए पश्चाताप नहीं करता वह उत्तमगति को प्राप नहीं करता परंतु जिसे अपने कुकृत्य पर हार्दिक पश्चाताप होता है वह भगवान सिव वो पारवती का वास होता है वो सुधात्मा पुरुस सदा सिव के पत को प्राप्त होता है इस कथा का स्रमन सभी मनुश्यों के लिए कल्यानकारी है अतह इसकी अरादना वो सेवा करनी चाहिए यह कथा भव बंधन रूपी रोप का नास करने वाली है भगवान सिव की कथा सुनकर हिर्दय में उसका मनन करना चाहिए इससे चित की सुध्धी होती है चित सुध्ध होने से ग्यान और वेराग्य के साथ महिस्वर की भक्ती निश्चे ही प्राप्त होती है तथा उनकी अनुग्रह से दिव्य मुक्ती प्राप्त होती है जो मनुष्य माया के प्रति आशक्त है वो इस संसार बंधन से मुक्त नहीं हो पाता हे ब्राह्मन पत्नी तुम अन्य विसयों से अपने मन को हटा कर भगवान संकर की इस परम पावन कथा को सुनो इससे तुमारे चित की सुद्धी होगी और तुम्हें मोक्ष की प्राप्ती होगी जो मनुष्य निर्मल हिदय से भगवान सिव के चरणों का चिंतन करता है उसकी एक ही जन्म में मुक्ती हो जाती है सूद जी कहते हैं सोनक यो कहकर वे ब्राह्मन चुप हो गई उनका हिर्दय करुणा से भर गया वे ध्यान में मग्न हो गई ब्राह्मन का उक्त उब्दे सुनकर चंचुला के नेत्रों में आनंद के आशु छलकाई वो हर्स भरे हिर्दय से ब्राह्मन देवता के चरणों में गिर गई और हाथ जोड़ कर बूली मैं कृतार्थ हो गई हे ब्राह्मन सिव भक्तों में स्रेश स्वामिन आप धन्य हैं आप परमार्थ दर्सी हैं और सदा परूपकार में लगे रहते हैं शादो मैं नरक के समुद्र मैं गिर रही हूँ क्रिपा कर मेरा उद्धार कीजिये जिस पौरानिक वो अमरित के समान सुन्दर सिव पुरान कथा की बात आप ने की है उसे सुनकर ही मेरे मन में वैराग्य उत्पण हुआ है उस अमरित मई शिव पुरान कथा को सुनने के लिए मेरे मन में बड़ी स्रधा हो रही है कृपिया आप मुझे उसे सुनाईए सूद जी कहते हैं शिव पुरान की कथा सुनने की इच्छा मन में लिये हुए चंचुला उन भ्रामर देवता की सेवा में वहीं रहने लगी उस गोकर नामक महाचित्र में उन भ्रामर देवता की मुक से चंचुला शिव पुरान की भक्ति, ज्यान और वेराग्य बढ़ाने वाली और मुक्ति देने वाली परम उत्तम कथा सुनकर कृतार्थ हुई उसका चित सुद्ध हो गया, वह अपने हड़े में सिव के सगुन रूप का चिंतन करने लगी, वह सदेव सिव के सचिदानंद में स्वरूप का इस्मरण करती थी, तत पस्चात अपना समय पूर्ण होने पर चंचुला ने बिना किसी कष्ट के अपना सरीर त्याग दिया, उ विमान से सिव पूरी पहुची, उसके सारे पाप धुल गई, वह दिव्यांग ना हो गई, वह गौरांगी देवी मस्तक पर अर्ध चंद्र का मुकुट वो अन्या, दिव्या आभूसन पहने सिव पूरी पहुची, वहां उसने सनातन देवता, त्रिनेत्रधारी महादेव सिव को देखा, सभी देवता उसकी सेवा में भक्ति भाव से उपस्थित थे, उसकी अंग कान्ती करोणों सूर्यों के समान प्रकासित हो रही थी, पांच मुख और हर मुख में तीन तीन नेत्र थे, मस्तक पर अर्ध चंद्रा का मुकुट शोभायमान हो रहा था, कंठ में नील चिहन था, उनके साथ में देवी गौरी विराजमान थी, जो विदुत पुंज के समान प्रकासित हो रही थी, महादेव जी की कान्ती कपूर के समान गौर थी, उनके सरीर पर स्वेत वस्त्र थे, तथा सरीर स्वेत भस्म से युक्त था, इस प्रकार भगवान शिव के परम उज्वल रूप के दर संकर चंचुला प्रशन हुई। उसने भगवान को बारंबार प्रनाम किया और हाथ जोड़ कर प्रेम आनंद और संतोस से युक्त हो विनीद भाव से खड़ी हो गई। उसके नेत्रों से आनंदा शुरूं की धारा बहने लगी। भगवान संकर वो भगवती गोरी उमा ने करुणा के साथ सौम्य दिष्टी से देखकर चंचुला को अपने पास बुलाया। गोरी उमा ने उसे प्रेम पूर्वक अपनी सखी बना लिया। चंचुला सुप पूर्वक भगवान शिव के धाम में उमा देवी की सखी के मैं निवास करने लगी। अगर आप सभी को हमारा यहाग छोटा सा प्रियास पसंद आता है तो हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब जरूर करें। और आप सभी को हमारा यहाग छोटा सा प्रियास कैसा लगा एक बार हमें कमेंट में जरूर बताएं। झाल, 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 झाल